जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन नवंबर और चार नवंबर के कुंभ राशिफल के बारे में। तीन और चार नवंबर का दिन कुंभ राशि के लोगों के लिए कैसा रहने वाला है, तो जानेंगे इस वीडियो में हम सब कुछ विस्तार से आपके इन दो दिनों के बारे में, शिक्षा के बारे में, व्यापार के बारे में, आपका पारिवारिक जीवन, आपका प्रेम संबंध, आपके करियर, आपका व्यवसाय, शिक्षा, सब कुछ हम जानेंगे इस वीडियो में। तो हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हम जब भी कोई वीडियो अपलोड करें तो आप तक वो नोटिफिकेशन पहुंच सके। सबसे पहले जान लेते हैं कि इन दो दिनों में कौन सी तिथि बन रही है, कौन सा योग होगा, नक्षत्र क्या रहेगा और चंद्रमा की स्थिति आपके लिए कैसी रहने वाली है। तो तीन नवंबर की बात करें, तीन नवंबर शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि है जो कि सुबह तक रहेगी, उसके बाद अष्टमी लगेगी और इस दिन उत्तराषाढ़ा नक्षत्र रहने वाला है। शूल नाम का योग है जो कि सुबह तक रहेगा, उसके बाद गण नाम का एक योग बन रहा है। साथ ही ये रविवार का दिन है और चंद्रमा की जो स्थिति है वो मकर राशि में है। चंद्रमा इस दिन मकर राशि में रहने वाले हैं। चार नवंबर की बात करें तो चार नवंबर शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि है और ये सुबह तक रहेगी। नक्षत्र श्रवण नक्षत्र रहेगा और ये सुबह तक श्रवण नक्षत्र रहेगा, उसके बाद घनिष्ठा नक्षत्र शुरू हो जाएगा। इस दिन गण नाम का योग बन रहा है जो पूर्ण रात्रि तक रहेगा। ये सोमवार का दिन है और चंद्रमा की जो स्थिति है वो मकर राशि में ही बनी हुई है। सूर्य जो है वो तुला में चल रहे हैं और सूर्य का जो नक्षत्र होगा ये स्वाति नक्षत्र होगा। अब इन्हीं ग्रहों के आधार पर हम जानेंगे कि ये दो दिन आपको क्या सावधानियां बरतनी होंगी, क्या उपाय करने होंगे और आपका जो जीवन है उनमें कैसा आपके लिए समय रहने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आपने हेडिंग में देखा है कि इन दो दिनों में सावधानी ज़रूरी है, क्योंकि जो चंद्रमा की स्थिति है वो आपके व्यय भाव में आई हुई है, आपके बारहवें भाव में आई हुई है और चंद्रमा यहाँ अच्छे फल नहीं देते हैं। ये ऐसा समय होगा जो आपके लिए आपको उपाय, यदि आप उपाय करते हैं तो आप इन दिनों को सावधानी पूर्वक गुजारें तो अच्छे बीत सकते हैं, वरना ये दो दिन आपकी नींद तक उड़ा सकते हैं। मानसिक तनाव आपको हो सकता है और उस मानसिक तनाव के कारण आपकी नींद उड़ सकती है। लेकिन कुछ चीज़ों के लिए ये बहुत लाभदायक समय भी होगा। आज अगर आपके घर पर कुछ कहा सुनी होती है, कोई लड़ाई झगड़े की शुरुआत होती है, तो आपको उससे दूरी बनाकर रखना है। आपके घर में शांति बनी रहेगी अगर आप अपने गुस्से पर काबू रखेंगे तो। अगर आपने गुस्से पर काबू नहीं रखा तो घर की शांति भंग हो सकती है। इसीलिए सबको सम्मान दें ताकि बदले में भी आपको सम्मान ही वापस मिले। अगर आपकी कार्यालय की समस्याएं घर लाने की आदत है तो घर वालों की खुशी के लिए अपनी इस आदत को भी आप बदल डालिए।
इन दिनों में आपके ऊपर कार्य का भार अधिक रहेगा और उसके कारण चिड़चिड़ापन रहेगा, मानसिक तनाव होगा, जिससे आपके लिए उग्रता आपके मन में हो सकती है और मन चिड़चिड़े होने के कारण आपका क्रोध अधिक हो सकता है। तो इस पर आपको ध्यान देना है। और साथ ही आप इस समय अपने गुस्से की वजह से, अपनी वाणी से किसी को अपशब्द भी कह सकते हैं, गुस्से में किसी को कुछ गलत भी कह सकते हैं, जिसका बाद में आपको पछतावा होगा। तो कूटनीति से पेश आएँ और झगड़ों से बचें और अपनी पैनी नज़र रखें कि आपको ये दो दिन सावधानी पूर्वक ही निकालने हैं। अगर आपको लगे कि आपके साथ अच्छा व्यवहार नहीं हो रहा है तो भी बात को बिगड़ने ना दें। अगर कोई बहस हो जाए तो उसे जितनी शांति से हो सके उतनी शांति से सुलझाने की कोशिश करनी है, क्योंकि कोई भी छोटी चीज़ बड़ा रूप कब ले ले ये पता नहीं होता है। लेकिन ये जो दो दिन हैं, ये दो दिन उन लोगों के लिए बहुत अच्छे दिन हैं जो विदेश से व्यापार करते हैं, विदेश से पैसा कमाते हैं। तो उनके लिए ये प्रॉफिट वाले दिन रहेंगे, उनको लाभ की प्राप्ति निश्चित तौर पर होगी। और साथ ही जो विदेश जाने के इच्छुक हैं, जिन्होंने विदेश जाने के लिए अप्लाई किया हुआ है, उनको विदेश जाने का मौका मिल सकता है। ऐसे योग बन रहे हैं कि आपका वीज़ा आपने लगाया हुआ है तो वो आपका हो सकता है और आपको विदेश जाने का मौका इस समय मिल जाए। लेकिन जो लोग मातृभूमि में रहकर काम करते हैं, उनके लिए यहाँ ज़रूर इन दो दिनों में टेंशन बनी रहेगी। ख़ासतौर से जो नौकरी करने वाले लोग हैं, उनके लिए ये दो दिन बड़े ही मानसिक तनाव देने वाले हो सकते हैं। क्योंकि दोस्तों, जो आपके जो चंद्रमा है वो आपके छठे भाव के स्वामी हैं और छठे भाव के स्वामी जब बारहवें में जाएंगे तो वो आपको मानसिक तनाव तो देंगे ही देंगे। तो जब षष्ठी से बारहवें भाव में जाएगा तो नौकरी पेशा लोगों को सावधान रहना होगा, थोड़ा ध्यान रखकर चलना होगा। खासतौर से अपने ऑफिस में अपने कलीग्स के साथ आपको सावधानी पूर्वक समय बिताना होगा, क्योंकि आपके कलीग्स के साथ या अपने बॉस के साथ आपकी किसी बात को लेकर बहस हो सकती है और वो बहस कब बड़ा रूप ले ले और आपकी नौकरी पर आँच आ जाए ये आपको पता नहीं चलेगा। तो इन दिनों को आपको सावधानी पूर्वक गुजारना है, यानी आपको तीन, चार और पाँच की सुबह ये आपको सावधानी पूर्वक समय गुजारना होगा, क्योंकि ये समय आपके लिए किसी भी बात को लेकर वाद विवाद की स्थिति पैदा कर सकता है। आपकी बोली इस समय इतनी मधुर नहीं होगी, तो अपनी वाणी पर आप संयमित रखें, अपनी वाणी को सौम्य रखने की कोशिश करें, अगर हो सके तो कम बोलें, क्योंकि सबसे अधिक जो उपाय है वो यही है कि आप वाणी पर कंट्रोल रखेंगे, क्रोध पर कंट्रोल रखेंगे और जितना संभव हो सके उतना आपको कम बोलना है, ताकि आप इन दो दिनों को आसानी से निकाल सकें। तो मानसिक चिंता तो इन दो दिनों में रहनी ही है, साथ ही स्वास्थ्य को लेकर भी आपको सावधानी बरतनी होगी, स्वास्थ्य को लेकर भी आपकी चिंताएं बढ़ सकती हैं। तो ये दो दिन आपके लिए उपाय करने के लिए और आराम से गुजारने के लिए आपको तैयार रहना चाहिए, क्योंकि ये जो दो दिन हैं यहाँ चंद्रमा आपके लिए पीड़ित है और यहाँ चंद्रमा की वजह से आपको काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो ऐसे में आपको खुद को धैर्य बनाकर रखना होगा और ये समय अगर आप धैर्य बनाकर निकाल लेते हैं, दो दिन का टाइम है, इतना बड़ा टाइम भी नहीं है, तो आगे आने वाला समय जैसे ही चंद्रमा की स्थिति बदलेगी तो आपके लिए शुभ समय की शुरुआत होगी और आप जो ये मानसिक तनाव है इससे आप बाहर निकालने में सफल भी होंगे। पारिवारिक जीवन, प्रेम संबंध और विवाह संबंध के बारे में बात करें तो अगर आपके परिवार में किस कोई प्रोग्राम होने वाला है तो आप उसकी तैयारियों में भी व्यस्त रह सकते हैं। अगर आप अकेले हैं तो किसी की शादी में जाना या किसी समारोह में जाना आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, क्योंकि इस समय आपकी किसी से मुलाकात हो सकती है और ये समय आपके लिए कोई नया जीवन साथी मिलने की तरफ इशारा कर रहा है। तो इस कार्य के लिए ये आपके लिए अच्छा दिन रहेगा, किसी से मुलाकात हो सकती है। पारिवारिक जीवन आपका ठीक ठाक रहेगा, लेकिन आपको ठीक ठाक रखने के लिए अपनी वाणी पर संयमित रखना होगा इन दो दिनों में, यानी रविवार और सोमवार। तो आप अच्छे से इन दिन को गुजार सकते हैं। वाणी पर संयम रखें और शांति बनाकर चलें तो आप इन दो दिनों में शांतिपूर्वक अपने परिवार के साथ समय बिता सकते हैं। जीवन साथी के साथ बात करते समय भी आपको अपनी भावनाओं पर कंट्रोल करना होगा, अपनी वाणी पर कंट्रोल करना होगा, वरना जीवन साथी के साथ भी ये समय लड़ाई झगड़े की स्थितियां पैदा कर सकता है। तो सावधानी बेहद ज़रूरी है आपके लिए। अब हम विद्यार्थियों की बात करें तो विद्यार्थियों को इस समय अपने मन को एकाग्र करने के लिए तत्पर रहना चाहिए, क्योंकि आपका मन पढ़ाई से छिन्न हो सकता है। हो सकता है आप फोकस ही ना कर पाएँ और अलग-अलग तरह के ख्याल आपके मन में आते रहें और अपनी पढ़ाई पर आप फोकस ना कर पाएँ, पर कर पाएँ। तो अपने इस टाइम को वेस्ट आप बिल्कुल ना करें, कोशिश करें। अगर नहीं फोकस कर पाते हैं तो मेडिटेशन करें और या फिर योग करें, जिससे आप पढ़ाई पर अपना ध्यान केंद्रित कर पाएंगे और अपने टाइम को आप नहीं वेस्ट करेंगे। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको पढ़ना है, क्योंकि महत्वपूर्ण दिन है और आपको ज़रूर अपने मन को एकाग्र करना चाहिए। योग से आप अपने मन को एकाग्र कर सकते हैं और पढ़ाई पर केंद्रित रह सकते हैं। इस समय हो सकता है कि आपकी जो संतान है वो आपकी बात ना माने, तो इसकी तरफ भी आपको थोड़ा प्रेम से पेश आना है। संतान के बातों को इतना ज़्यादा तवज्जो नहीं देनी है, क्योंकि ये समय आपके लिए मानसिक तनाव देने वाला ही है। तो इन दो दिनों को आपको सावधानी पूर्वक ही निकालना है। ऐसे में आपको जो चंद्रमा है उसके उपाय ज़रूर करने चाहिए। अगर आपको लग रहा है कि स्थिति काफ़ी कंट्रोल से बाहर है और आप अपनी जो चिड़न है, अपनी जो मानसिक तनाव है उससे नहीं निकल पा रहे हैं, तो आप चंद्रमा का उपाय ज़रूर करें। इसके लिए आप चांदी का जो गिलास होता है उससे पानी पिए और ये तीन दिन तक लगातार आपको चांदी के गिलास से पानी पीना है, या फिर आप चांदी धारण भी कर सकते हैं, क्योंकि चांदी को अपने धारण करने से आपको मानसिक तौर पर शांति मिलेगी और जो आपके अंदर उग्रता है, जो आपके अंदर इस समय वाणी में कठोरता है, उस पर काफ़ी प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि जो उपाय होते हैं वो हमारे जीवन में बहुत महत्व रखते हैं। और यहाँ चंद्रमा ही पीड़ित है, चंद्रमा ही आपको परेशान कर रहा है, तो चंद्रमा का उपाय करना आपके लिए सबसे बेहतर होगा। इससे आप अपनी स्थितियों पर कंट्रोल कर पाएंगे, अपनी वाणी पर कंट्रोल कर पाएंगे और मानसिक स्थिति से काफ़ी हद तक आप दूर रह पाएंगे। तो उपाय को ज़रूर करें और सावधानियां ज़रूर बरतें। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।